दोस्तों, क्या आपकी टीवी स्क्रीन पे सफ़ेद दाने इधर उधर घूमते दिखाई पड़ रहे हैं? या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत सारे मच्छर हमारी टीवी के अंदर इधर उधर घूम रहे हैं? या फिर आपकी टीवी स्क्रीन पे no signal या वीक सिग्नल का मैसेज आ रहा है? या फिर आपकी टीवी की स्क्रीन ब्लू या ब्लैक हो चुकी है और उसमें no signal का मैसेज आ रहा है? तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको इन ढेर सारे सवालों को जवाब मिलेंगे और आप जानेंगे कि कैसे आप इस problem को ठीक कर पाएंगे अपने रिमोट से या फिर बिना रिमोट के। तो दोस्तों, चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आप हमारे सामने टीवी देख रहे होंगे। ये फ्रेंड्स हमारी सैमसंग की टीवी है और इस पर एम पी जी टू का बॉक्स लगा हुआ है और इसमें फ्रेंड्स वीक सिग्नल या no signal की problem आ रही है और इसमें इस तरह के महीन दाने मूवमेंट कर रहे हैं, जैसे लग रहा है कि हमारी टीवी स्क्रीन के अंदर बहुत सारे मच्छर भर चुके हैं। तो फ्रेंड्स, इसको हम सॉल्व करने का आपको तरीका सिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपको क्या करना होगा, उससे पहले फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि इस तरह की स्क्रीन आपके टीवी पे आती क्यों है। दोस्तों, होता क्या है कि जब भी हम कभी साफ़ सफाई कर रहे होते हैं या हमारी गलती से रिमोट की कोई बटन दब जाती है तो उससे हमारी ये problem आने लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, ये देख पा रहे हैं हमारे सामने सैमसंग की टीवी है। अब इसके लिए फ्रेंड्स आपको चाहिए होगा रिमोट, जिसकी मदद से आप इस problem को ठीक कर सकते हैं। तो आपको रिमोट लेना है और रिमोट में सोर्स वाली जो बटन होती है इस पर इस तरह की आपको मार्किंग दिखाई पड़ेगी। सबसे ऊपर आप दाहिनी साइड में हमारी देख पा रहे हैं रिमोट पे, इस बटन को आपको प्रेस करना होगा तो आपके सामने इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे। अब आपको ए बी वाले ऑप्शन पे आना है और यहाँ पे आके ओके कर देना है। अगर आपका बॉक्स ए बी केबल से जुड़ा होगा तो आपका तुरंत ही चालू हो जाएगा। अगर फ्रेंड्स आपके पास रिमोट नहीं है तो हम आपको बताएंगे आप बिना रिमोट के कैसे इस problem को ठीक कर सकते हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको टीवी की बैक साइड में जाना होगा। देखिए फ्रेंड्स, जब आप टीवी को घुमाएंगे तो आपको इस तरह से यहाँ पे एक यहाँ पे बटन नज़र आएगा। फ्रेंड्स, इस बटन को आप प्रेस करके और इसको अप डाउन करके और राइट लेफ्ट करके आप सारे मेनू के ऑप्शन को सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस बटन को हम प्रेस करेंगे और उसके बाद इसको हम राइट साइड में, सॉरी लेफ्ट साइड में प्रेस करेंगे कुछ इस तरह से। प्रेस करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे फिर से एक बार पुश कर देना है, यानी वो आपको ओके कर देना है। अब फ्रेंड्स हम आपको टीवी का डिस्प्ले दिखाते हैं। तो जब भी आप बटन को प्रेस करेंगे तो इस तरह से आपके दाहिनी साइड में लोगो आ जाएगा। अब फ्रेंड्स जब आप बटन को फिर से दाहिनी तरफ प्रेस करेंगे तो आपके सामने इस तरह से टीवी का मेनू ओपन हो जाएगा। जैसा कि आप रिमोट से ओपन करते हैं तो मेनू आता है। अब फ्रेंड्स आपको यहाँ पे नीचे ए बी पे आना है और ए बी पे आकर के ओके कर देना है। जैसे ही फ्रेंड्स आप ए बी पे ओके करेंगे तो इस तरह से आपके सामने टीवी पे स्क्रीन आ जाएगी, यानी आपकी टीवी चालू हो जाएगी। अगर आपका जो बॉक्स है वो प्रॉपर तरीके से टीवी के ए बी इनपुट से कनेक्ट है। तो दोस्तों इस तरह से आप छोटा सा काम करके आप अपने पैसे बचा सकते हैं और अपनी टीवी को सही कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।